नमस्कार साथियों, आज हम चर्चा करेंगे संविधान <clears throat> में वर्णित राज्य के नीति निर्देशक तत्व एवं मौलिक अधिकार और कर्तव्य। तो शुरुआत करते हैं बिना आपका समय लिए हुए। पहला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने से संबंधित संबंधित गलत लिखा हुआ है प्रावधान भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किसके एक भाग के रूप में उल्लिखित हैं? तो अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने का प्रावधान पूछा गया है कि भारत के संविधान के किस भाग में उल्लिखित हैं, किस भाग के रूप में? तो मौलिक अधिकार वाले भाग के रूप में, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, मौलिक कर्तव्य और राज्यों। अब इन चार ऑप्शनों में से आपका ऑप्शन सही जाएगा बी, यानी दो, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के रूप में उल्लिखित है। अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को हम वर्णित करते हैं अनुच्छेद इक्यावन के तहत। अगर पूछ दिया जाए कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व संविधान के किस अनुच्छेद में है, इक्यावन में है, किसका वर्णन है? अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा का वर्णन है। पूछ दिया जाए कि ये प्राविधान जो है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने का प्रावधान भारतीय संविधान के किस भाग के रूप में है, तो ये है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के रूप में। और पूछ दिया जाए कि ये किस भाग में है, तो ये जो है संविधान के जितने भी, संविधान में जितने भी राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत हैं, किसके? राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत भाग चार और अनुच्छेद इक्यावन से, सॉरी, अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक के बीच में ये वर्णित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद ग्राम पंचायत से संबंधित है? ग्राम पंचायतों से संबंधित अनुच्छेद चालीस है। अनुच्छेद चालीस <clears throat> ग्राम पंचायतों के गठन से संबंधित भारतीय संविधान में वर्णित है। और भाग की बात की जाए किस भाग में है, अनुच्छेद तो चालीस है और भाग नौ के अंतर्गत है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य का नीति निर्देशक सिद्धांत संविधान में बाद में जोड़ा गया है? ग्राम पंचायत का गठन, गोवध निषेध, मुफ्त कानूनी सलाह, समान नागरिक संहिता। अब इनमें से ये पूछ रहा है कि बाद में कब जोड़ा गया, संविधान के बाद में। संविधान में बाद में जोड़ा गया है ऑप्शन नंबर तीन, मुफ्त कानूनी सलाह। कौन से संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया? ये बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया। कौन सा संविधान संशोधन था? बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम। ये कब हुआ था बयालीसवां संविधान संशोधन? उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी जी थी, ठीक है। और मुफ्त कानूनी सलाह, मुफ्त कानूनी सलाह जो है इसका वर्णन संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद उनतालीस का में है इसका वर्णन। और अनुच्छेद अड़तालीस का किससे संबंधित है? वन एवं वन्य जीवों की सुरक्षा, वन एवं वन्य जीवों की सुरक्षा से संबंधित है, ठीक है। कुछ और विशेष जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। अनुच्छेद तैतालीस का किससे संबंधित है? ठीक है, अनुच्छेद तैतालीस का प्रबंधन में मजदूरों की भागीदारी, प्रबंधन में मजदूरों की भागीदारी यानी मजदूरों की भागीदारी प्रबंधन में होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समान कार्य के लिए समान वेतन को संविधान में सुनिश्चित किया गया है एक मौलिक अधिकार के तहत। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों का एक अंग है, मौलिक कर्तव्य है, आर्थिक आधार है। किस आधार पर इसको किया गया? तो ये राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों का एक अंग है, समान कार्य के लिए समान वेतन और समान कार्य के लिए समान वेतन। ये जो पॉइंट है हमारा, ये बताता है कि स्त्री पुरुष दोनों में से कोई भी अगर एक समान पद पर हैं तो उनको समान वेतन मिलेगा। और इसका वर्णन कहाँ पर है, ये लिखित कहाँ पर है? ये उनतालीस घा, अनुच्छेद उनतालीस घा में ये प्रतिबंध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान में कल्याणकारी राज्य का आदर्श किसमें प्रतिस्थापित है? उद्देशिका में, राज्य की नीति के निदेशक तत्व में, मूल अधिकार, सातवीं अनुसूची। तो अब इसको देखिएगा, इन चार ऑप्शनों में से हमारा कौन सा ऑप्शन सही जाएगा? ऑप्शन हमारा सही जाएगा दो, राज्य की नीति निर्देशक तत्व। राज्य के नीति निर्देशक तत्व कल्याणकारी राज्य की संकल्पना का समावेश भारतीय संविधान में है, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में। और ये संविधान का भाग कौन सा भाग?
संविधान का भाग चार के तहत अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक वर्णित है। अभी ऊपर वाले क्वेश्चन में भी मैं बता चुका हूँ कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व भाग चार अनुच्छेद छत्तीस से इक्यावन तक वर्णित हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य का नीति निर्देशक तत्व नहीं है? गौ मद्य मद्य निषेध, गौ संरक्षण, पर्यावरण संरक्षण, चौदह वर्ष की आयु तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा। तो यही हमारा जो है चौदह वर्ष तक की आयु तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा, ये राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में नहीं सम्मिलित है। मद्य निषेध, गौ संरक्षण, पर्यावरण संरक्षण, ये नीति निर्देशक तत्वों में सम्मिलित हैं। चौदह वर्ष तक की आयु तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा, ये जो है हमारे संविधान में अनुच्छेद 45 के अनुसार ये वर्णित है कि संविधान के प्रारंभ में 10 वर्ष से चौदह वर्ष तक के बच्चे को, सभी बच्चे जो हैं चौदह वर्ष तक के, दस से चौदह वर्ष के जो आयु पूरी करते हैं उनको निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा देने के लिए उपबंध करने का प्रयास करेगा। लेकिन छियासीवें संविधान संशोधन, छियासीवां संविधान संशोधन में 2002 में ये हुआ था। कब हुआ था? 2002 में। इसमें 21 का के अंतर्गत मूल अधिकारों की श्रेणी में इसको शामिल कर लिया गया है। 21 का के अंतर्गत इसको मूल अधिकारों की श्रेणी में शामिल कर लिया गया है। चौदह वर्ष तक की आयु के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा, और ये राज्य का नीति निर्देशक तत्व नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद मानव के क्रय विक्रय या जबरदस्ती मजदूरी कराने पर प्रतिबंध लगाता है? मनुष्य को खरीदने, मनुष्य को बेचने या मानव के ऊपर जबरदस्ती मजदूरी कराने के लिए जो प्रतिबंध जो मना करता है वो कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद तेईस है, बाईस है, चौबीस है, बत्तीस है, ये हमें पता करना है। तो इसमें जो है तेईसवां अनुच्छेद जो है, अनुच्छेद तेईस, ये जो है जबरदस्ती मजदूरी, क्रय विक्रय, इन सब पर प्रतिबंध लगाता है और इसके साथ साथ मानव दुर्व्यापार और बलात्श्रम पर प्रतिबंध लगाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद विधिक समता यानी कानून के सामने समानता से संबंधित है? ऐ संविधान में कौन सा अनुच्छेद है जो ये बताता है कि भारत के सभी नागरिक या सभी लोग, चाहे वो निम्न पद से उच्च पद पर हो, कानून के सामने सभी समान हैं। इस से संबंधित कौन सा अनुच्छेद है भारतीय संविधान में? तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौदह, कौन सा अनुच्छेद चौदह में विधि के समक्ष समता का अधिकार, विधि के समक्ष समता अथवा विधिक समता का अधिकार से संबंधित है। इस अनुच्छेद के तहत राज्य, भारत के राज्य क्षेत्र में किसी भी व्यक्ति को विधि के समक्ष समता से या विधियों से समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगा, अर्थात विषमता नहीं करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा मौलिक अधिकार अल्पसंख्यकों के हितों की संरक्षण की बात करता है? तो ये करता है सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार। सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार संविधान में अल्पसंख्यकों के अधिकारों और रीति रिवाजों की रक्षा के लिए तैयार किए गए। संविधान में दो अनुच्छेद हैं, संस्कृति और शैक्षिक अधिकारों की रक्षा करते हैं। कौन कौन से अनुच्छेद हैं? एक तो अनुच्छेद उनतीस है, ये क्या करता है? अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा करता है, अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा करता है। और इसी के ठीक जस्ट बाद अनुच्छेद तीस है, जो शैक्षिक संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन करने के लिए अल्पसंख्याओं को अधिकार देता है कि अल्पसंख्यक अपनी स्वयं शैक्षिक संस्थाएं जो होंगी उनका स्थापन करेंगे, उनको स्थापना करेंगे और उनकर खुद प्रशासन करेंगे अपना। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण संविधान स्वीकृत मूलभूत अधिकारों का उदाहरण नहीं है? संविधान में जो स्वीकृत मूलभूत अधिकार हैं उनका उदाहरण नहीं है। बिहार के कुछ श्रमिक आजीविका हेतु महाराष्ट्र जाते हैं। क्रिश्चियन मिशन मिशनरी स्कूलों की एक श्रृंखला स्थापित करते हैं। माँ बाप की संपत्ति के उत्तराधिकारी उनके बच्चे होते हैं। बिल्कुल यही ऑप्शन सही है। भारतीय संविधान सभी नागरिकों के लिए व्यक्तिगत और सामूहिक रूप से एक बुनियादी अधिकार देता है, लेकिन मौलिक अधिकारों की संख्या यहाँ पर दी गई है कितनी? छः। और यहाँ हम बात कर रहे हैं मूलभूत अधिकारों की, तो छः अधिकारों में से जो हैं कि न्यायालय में वाद के योग्य हैं। ये छह अधिकार कैसे हैं? न्यायालय में वाद के योग्य हैं, इनको विधिक चुनौती दी जा सकती है। इनकी व्याख्या संविधान के भाग तीन में, कौन से भाग में? भाग तीन में अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक की गई है। अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक इनकी व्याख्या की गई है।
अब देखिए हम कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों को जान लेते हैं। अनुच्छेद पंद्रह में किसकी, थोड़ा सा हम इसको ऊपर बढ़ा लेते हैं। अनुच्छेद पंद्रह में किसकी की गई है? अनुच्छेद पंद्रह, अनुच्छेद पंद्रह में धर्म, नस्ल, जात, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं करेगा। इसके बाद में आ रहा है अगला अनुच्छेद इक्कीस। पहले तो इसमें क्या था, धर्म, जाति, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर कोई किसी से भेदभाव नहीं करेगा। इसके बाद अनुच्छेद इक्कीस, अनुच्छेद सॉरी अनुच्छेद उन्नीस है भाई, अनुच्छेद उन्नीस ई, इसके तहत देश के किसी भी क्षेत्र में निवास करने या बसने की स्वतंत्रता प्रत्येक भारतीय को है। वो कहीं भी देश में रह सकता है, निवास कर सकता है। अगला आ रहा है अनुच्छेद तीस। अनुच्छेद तीस के तहत बताया है कि कोई भी अल्पसंख्यक अपनी मनपसंद की शैक्षणिक संस्था चला सकता है, यानी अपनी शैक्षणिक संस्था खोल सकता है और सरकार से उसे किसी तरह का भेदभाव नहीं मिलेगा, यानी सरकार उसके साथ किसी तरीके का भेदभाव नहीं करेगी और अनुदान भी सरकार उसे देगी। और उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम बात करते हैं, मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए, मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए संविधान ने किसे विशेष उत्तरदायित्व सौंपा है? उच्चतम न्यायालय को सौंपा है कि संसद को सौंपा है कि राष्ट्रपति को सौंपा है कि राज्य विधान मंडल को सौंपा है? ये बात यहाँ पर पूछी जा रही है कि मौलिक अधिकार जो हैं उनको लागू करने के लिए, तो ये उच्चतम न्यायालय को सौंपा है। किसको? उच्चतम न्यायालय को सौंपा है। <clears throat> अगला है, अगला देखने से पहले हम जान लेते हैं इसमें कुछ विशेष तत्व। संविधान के भाग तीन, संविधान का भाग तीन किसकी बात करता है? संविधान का भाग तीन बात करता है मौलिक अधिकारों को। किसकी बात करता है? मौलिक अधिकारों की। ये जो मौलिक अधिकार हैं इनकी बात कौन करता है? संविधान का भाग तीन। और इनकी संख्या कितनी है? इनकी संख्या है छः। संपत्ति का अधिकार इनमें से क्यों कौन सा? संपत्ति का अधिकार एक यहाँ से हटा दिया गया है। ये कब हटाया गया है? उन्नीस सौ अठहत्तर में। उन्नीस सौ अठहत्तर में, उन्नीस सौ अठहत्तर में किन कौन सा संविधान संशोधन हुआ था? चवालीसवां संविधान संशोधन। कौन सा? चवालीसवां संविधान संशोधन। अगर हम बयालीसवें संविधान संशोधन की बात करते हैं तो हमारा होगा उन्नीस सौ छिहत्तर, तत्कालीन प्रधानमंत्री जी इंदिरा गांधी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार के तहत आता है? मौलिक अधिकार, कानूनी अधिकार, संवैधानिक अधिकार, प्राकृतिक अधिकार। जिनका संवैधानिक उपचार किया जा सकता है इन चार ऑप्शनों में से वो कौन सा है? ये मौलिक अधिकार है। कौन सा है? मौलिक अधिकार है। मौलिक अधिकार संवैधानिक उपचारों का अधिकार है और ये प्रवर्तित कराने का अधिकार उच्चतम न्यायालय को है। उच्चतम न्यायालय इसको जो है प्रवर्तित करा सकता है। और इनका अगर कहीं पर उल्लंघन हो रहा है तो एक अनुच्छेद, कौन सा अनुच्छेद? भारतीय संविधान का अनुच्छेद बत्तीस, इसके अंतर्गत उच्चतम न्यायालय द्वारा रिट जारी की जा सकती है। और ये रिट कितने प्रकार की होती हैं? पांच प्रकार की रिट होती हैं। कौन सी? नंबर एक बंदी प्रत्यक्षीकरण, नंबर दो पे आ जाएगा परमादेश, नंबर तीन पे आ जाएगा अधिकार परीक्षा, अधिकार परीक्षा, और नंबर पाँच पे आ जाएगा उत्प्रेषण, उत्प्रेषण ये नंबर सॉरी नंबर पाँच पे, नंबर चार पे प्रतिषेध और है। नंबर चार पे क्या है? प्रतिषेध। ठीक है, एक नंबर नंबर पाँच सीधा सीधा ले गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य सम्मिलित किए गए हैं? जो बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ था, कब हुआ था? उन्नीस सौ छिहत्तर में। तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी। उन्नीस सौ छिहत्तर में आपातकाल की घोषणा और की गई थी। उस समय <clears throat> तत्कालीन प्रधान प्रधानमंत्री जो थी वो इंदिरा श्रीमती इंदिरा गांधी जी थी। तो उन्नीस सौ छिहत्तर की बात करते हैं और किस संविधान संशोधन की बात करते हैं? बयालीसवें संविधान संशोधन की बात करते हैं। इस संशोधन में संविधान के भाग चार, संविधान के भाग चार का, इसमें इसके अनुच्छेद इक्यावन का में क्या जोड़ा गया है? मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया है। क्वेश्चन पूछ रहा है बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य सम्मिलित किए गए हैं? तो भाग चार का में कितने मौलिक कर्तव्य की बात कर रहा है वे, ठीक है। तो दस मौलिक, हटा दीजिए इसको, हम कुछ और बताने लगे। दस मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया, ऑप्शन नंबर तीन सही चला जाएगा। कब जोड़ा गया? उन्नीस सौ छिहत्तर में। किस संविधान संशोधन के तहत? बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत, ठीक है। और इसे कहाँ से लिया गया है? रूस के संविधान से। कहाँ से लिया गया है? रूस के संविधान से। मौलिक कर्तव्यों को कहाँ से लिया गया है? रूस के संविधान से लिया गया है। इसके बाद में इसमें 2002 कितने संविधान संशोधन, कितने मौलिक कर्तव्य थे? दस। 2002 सन जो आती है हमारी, कौन सी? 2002। इसमें एक और संविधान संशोधन हुआ जिसको हम छियासीवां संविधान संविधान संशोधन कहते हैं। अभी तक हम बयालीस संविधान संशोधन की बात कर रहे थे जिसमें दस मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया है, और ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य, ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य सन 2002 में छियासीवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है। और ये क्या है कि माता पिता या अभिभावक ये सुनिश्चित करने का कर्तव्य है उनका कि उन्हें छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों को, छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों को शिक्षा का अवसर प्रदान करने के लिए दिया गया है। और मौलिक कर्तव्य जो हैं उनको भारतीय संविधान के भाग चार, अभी पीछे हम बता चुके हैं, भाग चार अनुच्छेद इक्यावन का के तहत जोड़ा गया है। तो वर्तमान में कितने मौलिक कर्तव्य हो गए हमारे पास? दस तो बयालीस में जोड़े गए थे, एक और ग्यारह में जोड़ा गया है। छः से चौदह वर्ष तक के बच्चों के लिए ग्यारह मौलिक कर्तव्य वर्तमान में हैं। इस क्वेश्चन से बनने वाले सभी क्वेश्चनों को मैंने निचोड़ दिया है। मार्च 2019 तक उपलब्ध जानकारी के अनुसार भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य हैं? ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं, अभी हम बता चुके हैं। दस मौलिक कर्तव्य बयालीसवें संविधान संशोधन की बात करते हैं, उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़े गए। और एक संविधान संशोधन छः से चौदह वर्ष <clears throat> तक के बच्चों को शिक्षा का प्रबंध प्रत्येक माँ बाप के द्वारा किया जाए, ये दो हज़ार दो में जोड़ा गया है। छियासीवें संविधान संशोधन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौलिक कर्तव्यों से संबंधित अनुच्छेद इक्यावन ए को संविधान में शामिल किया गया है। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम, इकतालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम, छियालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम और पैंतालीसवां। मौलिक कर्तव्यों से संबंधित अनुच्छेद इक्यावन ए अभी जस्ट पहले मैं बता चुका हूँ कि बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा ऑप्शन नंबर एक सही चला जाएगा, इस पर ज़्यादा चर्चा नहीं करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान, एक मिनट, इस पर कुछ, इस पर चर्चा नहीं करनी, लेकिन इसके बाद में कुछ चीज़ें इसमें रह गई हैं, उन पर चर्चा कर लेते हैं थोड़ा सा। मौलिक कर्तव्य हम आपको बता चुके कि बयालीसवें संविधान संशोधन भाग चार का और अनुच्छेद इक्यावन से संबंधित है। इक्यावन ए को बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया, ये तो अभी ऊपर हो, वाले क्वेश्चन हो चुका। इसके बाद में इसमें मूल कर्तव्यों की संख्या कितनी थी? दस, ग्यारहवां जोड़ा गया 2002 में, ये भी कर चुके हैं। इसके बाद में यहाँ पर है कि बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर जो है मौलिक कर्तव्यों को जोड़ रहा है और ये रूस से लिया गया है। ये किसकी सिफारिश पर? तो यहाँ पर आ जाएगा स्वर्ण सिंह। स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर ये संविधान संशोधन किया गया। स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश के अनुसार ये जोड़ा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में कितने मूल कर्तव्य दिए गए हैं? भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों की बात बार बार कर रहे हैं, ग्यारह मूल कर्तव्य दिए गए हैं, ठीक है। किसकी समिति पर? सिफा, किसकी सिफारिश पर? सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर। तो इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम रुख करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी समिति ने मूल कर्तव्यों को संविधान में सम्मिलित करने का सुझाव दिया? मल्होत्रा समिति, नरसिम्हन समिति, राघवन समिति, स्वर्ण सिंह समिति। क्या ये क्वेश्चन भाई कितने बार ट्रेंड करेगा? स्वर्ण सिंह समिति बार बार आ रहा है, बता चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसकी संस्कृति के आधार पर मूल कर्तव्यों से संबंधित प्रावधानों को भारत के संविधान में जोड़ा गया है? बार बार क्वेश्चन की रेड पीट के रख दी, वही क्वेश्चन आ रहा है बार बार। भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन एक मौलिक कर्तव्य नहीं है? वो <coughs> लोक चुनाव में वोट डालना, वैज्ञानिक दृष्टिकोण और ज्ञान अर्जन की भावनाओं को विकसित करना, लोक संपत्ति की सुरक्षा करना, संविधान को मानना एवं इसके आदर्शों की कद्र करना। इनमें से मौलिक कर्तव्य कौन सा नहीं है, इस बात की चर्चा करते तो यहाँ जो वोट डालना है ये मौलिक कर्तव्य नहीं है, बाकी सभी मौलिक कर्तव्य हैं। तो इसके बाद में एक क्वेश्चन और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन बचा है, राज्यसभा की विशेष शक्ति इस आशय का प्रस्ताव अपनाकर संविधान के अनुच्छेद में दिया गया, अनुच्छेद डा यहाँ भरना है, क्या दिया गया कि वह राज्य की सूची में शामिल किसी भी मामले के संबंध में कानून बनाने के लिए संसद को सशक्त बना सके। इसके तहत ऑप्शन नंबर चला जाएगा चार दो सौ उनचास। अनुच्छेद कौन सा है? अनुच्छेद दो सौ उनचास की बात करते हैं। तो ये आपके बीस क्वेश्चन मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन भारतीय संविधान से समाप्त किए हैं, जिन्हें हमने मौलिक कर्तव्यों की बात की है और नीति निर्देशक तत्वों की बात की है।